विधायक को CM योगी ने पैदल कर दिया आप सोच रहे होंगे वाक्या है क्या हुआ जो कि जब CM योगी आदित तैनात श्री कृष्ण जन्मेस्थान का दर्सन करने गए तो विधायक पुरन प्रकास उनके साथ नजर आए लेकिन CM तो गाड़ी में बैठके चले गए लेकिन विधायक को किसी ने गाड़ी में नहीं बैठाया और विधायक आवाज देते हुए गाड़ीयों को रोकने का प्रयास करते रहे बाद में जाकर उत्तरपदेश की पुलिस की ट्रेफ एस्पॉर्ट में विधायक को बैठाया गया मतुरा में स्रीकृष्ण जनमेस्थान के बाद सीम योगी आदितनात जब वापस सभास्तल की तरफ दोड़ रहे थे तो उन्होंने अपने विधायक को पैदल कर दिया स्रीकृष्ण जनमुमी के दरसन के बाद विधायक पैदल नजर आए सीम के साथ सभी गाड़ियों में नहीं विठाया गया बिधायक पूरन प्रकास को विधायक करते रहे गाड़ी चालकों से निवेदन पीछे पीछे दोड़ते रहे बिधायक लेकिन किसी भी गाड़ी ने विधायक को लिफ्ट नहीं दी मतुरा के बल्दे बिधान सबाद छेतर से विधायक हैं पूरन प्रकाद सीम योगी अलितनात स्रीकिशन जर्मुमी के दर्सन को गए थे विधायक भी उनके साथ गए थे हालांके यह विधायक बड़बोले पन के लिए मसहूर है लोड़ते समय नंगे पंप विधायक पुकारते रहे दोड़ते रहे मगर सीम योगी नहीं सुनी विधायक की आवाज और उनकी सीकर्टी से लेकर तमाम अफसर भी उनको गाड़ी में बठाते हुए नजर नहीं आए बाद में मतुरा पुलिस के एक एसकोर्ट ने विधायक को लिफ्ट दी और समाहिस्तल तक पहुचाया यह वीडियो अब लोगों में चर्चा का विसे बनता नजर आ रहा है अमित अगरवाल मतुरा समाचार्ड वंटीफूर